हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राजकुमार, स्वागत है आपका क्रैक SSC विद राज में। सो गाइज, आज का जो ऐसे ये हमारा ऐसे ऐसे नंबर सिक्स है, ये हमारी ऐसे सीरीज का एक इंपॉर्टेंट ऐसे है जिसमें आज का जो टॉपिक है वो है Beti bachao beti padhao. ये ऐसे आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिल जाएगा। इसकी पीडीएफ आपको इस Telegram Channel पे मिल जाएगी। अगर आपने अभी तक Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो आप इस चैनल को जाके ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो इसका टारगेट है हमारा वो फोर्टीन ऑफ फैब है, जब CHSL का हमारा एग्ज़ाम होने वाला है टीयर टू का, ठीक है। बाकी ये इंपॉर्टेंट ऐसे हैं SSC, CGL, C C H S L, M T S के लिए सारे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ठीक है गाइस। तो चलिए आज के ऐसे में देखते हैं क्या है। सो, इससे पहले हम पांच ऐसे कंप्लीट कर चुके हैं। देखिए GST, right to information, Ayushman Bharat, Social Media, over population in India. So आज का जो टॉपिक है वो हमारा है Beti bachao beti padhao abhiyan, ठीक है गाइस। सो <clears throat> आज के इस ऐसे को हम कवर कर लेते हैं, Beti bachao beti padhao, ठीक है। सो गाइज हमारा फॉर्मेट वही सेम है ऐसे का, पहले इंट्रोडक्शन, देन बॉडी पार्ट और उसके बाद कंक्लूजन, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन में देखिए क्या लिखा है, क्या है। Manusmriti has written where women are respected God resides there. तो इस लाइन का मतलब क्या है कि जो मनुस्मृति है उन्होंने लिखा है कि जहाँ वुमेन्स की रिस्पेक्ट की जाती है वहाँ क्या है, भगवान का वास होता है, ठीक है। तो एक अच्छी लाइन लिख दी यहाँ पे, एक अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा एग्जामिनर पे। But at present it is happening in opposite direction, लेकिन आजकल के टाइम में क्या है, उल्टा हो रहा है ऐसा। Honourable prime minister Shri Narendra Modi launched a campaign dedicated to daughters on January twenty two thousand fifteen in Panipat Haryana, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, जिसको कॉल्ड Beti bachao beti padhao abhiyan, तो जिसको क्या Beti bachao beti padhao abhiyan कहा गया। तो किसने लॉन्च किया ये? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने। कब लॉन्च किया? जनवरी बाईस को दो हज़ार पंद्रह में पानीपत हरियाणा में, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बस इतना ही इंट्रोडक्शन हमें लिखना है, तीन चार लाइन का, इससे ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है। और ये कंप्लीट ऐसे जो है गाइस दो सौ सत्तर से ऊपर वर्ड्स का है, ठीक है। तो इससे ज़्यादा की हमें रिक्वायरमेंट होती नहीं है, दो सौ ढाई सौ वर्ड्स में लिखना होता है। तो एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है इस ऐसे में, ठीक है। उसके बाद देखिए body part, as per the census, as per the two thousand eleven census of sex ratio in Haryana there are eight hundred seventy nine girls on one thousand boys, which reflects the miserable situation of daughters that which this campaign was started from Haryana state. तो दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार जो लिंग अनुपात था हरियाणा में वो था आठ सौ उन्यासी।
गर्ल्स थी एक हज़ार लड़कों पे, ठीक है। तो देख रही हो कितनी बुरी कंडीशन है, ठीक है। जहाँ एक हज़ार लड़के हैं वहीं लड़कियाँ कितनी हैं, आठ सौ नवासी हैं, ठीक है, जो कि एक बहुत बुरी सिचुएशन को दिखाता है लड़कियों की कि गर्ल्स की जो कितनी माइजरेबल सिचुएशन है, ठीक है। इसी के इसी के ध्यान में रखते हुए ये जो कैंपेन है ये जो हरियाणा स्टेट से शुरू किया है, ठीक है। नेक्स्ट पैरा में देखते हैं, in our country the number of women is decreasing compare to man, ठीक है। तो वो नंबर ऑफ वुमेन्स जो है डिक्रीज हो रही हैं as compare to the man, ठीक है। Between zero to six years of age, ठीक है, जीरो से छः वर्ष की जो बच्चे हैं, लड़कियां हैं, the number of girls in ratio of one thousand boys, ठीक है, is continuously decline from the year nineteen sixty one, ठीक है। तो जीरो से छः वर्ष के जो उम्र के जो बच्चे होते हैं उनमें एक हज़ार लड़कों पे जो लड़कियों की संख्या है वो कंटिन्यूसली डिक्रीज हो रही है, कब से, उन्नीस सौ इकसठ से। The number of girls in year nineteen ninety one was nine hundred forty five and in two thousand one it decrease to nine twenty seven and in two thousand eleven it was nine eighteen. देख रहे हो एक हज़ार लड़कों पे उन्नीस सौ इक्यानवे में कितनी थी जो लड़कियां थी वो थी उन्नीस सौ नौ सौ पैंतालीस, दो हज़ार एक में कितनी थी, ये घट के कितनी हो गई नौ सौ सत्ताईस, और दो हज़ार ग्यारह में एक हज़ार लड़कों पे लड़कियों की संख्या कितनी थी नौ सौ अठारह। कितनी, किस एज ग्रुप में ये, जीरो टू सिक्स ईयर्स के एज ग्रुप में, तो कॉन्टिन्यूसली डिक्रीज हो रही है, ठीक है। This campaign has been started in hundred districts, ठीक है। तो ये सौ जिलों में चलाया गया विद लो सेक्स रेशियो, जिनमें जो लिंग अनुपात है वो कम है, बहुत ही कम, मतलब रेशियो है बहुत ज़्यादा ही कम है, ठीक है। The main objectives of this campaign include the elimination of female feticide, ठीक है। तो इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है, जो पेट में जब बच्चियों को मरवा देते हैं, ठीक है, चेक करा के कि बॉय या गर्ल है और उसको पेट में ही मरवा देते हैं, एक तो उसको ख़त्म करना, increasing the level of girl child literacy, ठीक है, तो लड़की की जो साक्षरता दर है उसको बढ़ाना कि लड़कियाँ ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें, curbing prejudice of gender discrimination, ठीक है, तो जो भेदभाव किया जाता है जेंडर को लेके उसको ख़त्म करना, एंड अवेयरनेस कैंपेन, ठीक है, तो जागरूकता का अभियान है एक। Improving girl child nutrition and health level, ठीक है, लड़कियों की जो हेल्थ है उसको सुधारना, opportunities for girls to go ahead and providing a safe environment, ठीक है, लड़कियों को क्या अपॉर्चुनिटी देना कि वो आगे बढ़े और एक एनवायरनमेंट, एक अच्छा एनवायरनमेंट वो देश को प्रोवाइड करें, ठीक है गाइस, आई होप समझ आया होगा। उसके बाद देखिए कंक्लूजन पार्ट में क्या है, if the girl, if the daughters of the country will not be safe and educated, अगर देश की लड़कियां पढ़ेंगी नहीं, सुरक्षित नहीं रहेंगी, the condition of the country and society will not change, ठीक है, तो देश की और सोसाइटी की जो कंडीशन है वो चेंज नहीं होगी, सही बात है।
It is not just a government scheme but the collective responsibility of every citizen of the country. तो ये एक सरकारी स्कीम नहीं है, ये हम सब लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इस चीज़ पे हम भी ध्यान दें। If we do not be cautious today, अगर हम आज सचेत नहीं होंगे, we will invite a terrible crisis not only for our own generation but also for the next generation. तो इससे एक बहुत ही टेरिबल क्राइसिस आएगा, सिर्फ हमारे लिए ही नहीं बल्कि आने वाली जनरेशन के लिए। तो हमको बेटी बचानी चाहिए, बेटी को पढ़ाना चाहिए, ठीक है। Beti bachao beti padhao, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, हिंदी इंग्लिश में ऐसे हो गया, ठीक है गाइज। अब हिंदी में ऐसे करने से पहले मैं एक छोटा सा आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ, ठीक है गाइज। ये हमारी वेबसाइट है crack S S C with Raj blogspot dot com, ठीक है। तो यहाँ पे गाइज आपको डेली Current Affairs मिलते हैं। अगर आप Current Affairs नहीं पढ़ते हैं तो आप डेली के यहाँ से टेन Current Affairs मैं डेली अपलोड करता हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs होते हैं वो, ठीक है। तो आप जस्ट पाँच मिनट निकाल के Current Affairs डेली पढ़ लीजिए करिए, ठीक है। मैं टेलीग्राम पे इसका लिंक शेयर करता हूँ, वहाँ से डेली Current Affairs पढ़ सकते हैं। फेसबुक पे भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। ये हमारा फेसबुक है, crack S S C with Raj Facebook page है, आप यहाँ पे भी जाके पढ़ सकते हैं। अब गाइज अब हम करते हैं हिंदी में ऐसे, ठीक है। तो Beti bachao beti padhao हिंदी में परिचय। मनुस्मृति, मनुस्मृति में ने लिखा है, जहाँ नारी का सम्मान होता है वहाँ भगवान का वास होता है, ठीक है। वही सेम ऐसे है, बस हिंदी में कन्वर्ट किया हुआ है, लेकिन वर्तमान में यह विपरीत दिशा में हो रहा है। आई थिंक समझ आ रहा होगा, इजी लैंग्वेज है। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने बाईस जनवरी दो हज़ार पंद्रह को हरियाणा के पानीपत में Beti bachao beti padhao abhiyan नामक बेटियों को समर्पित एक अभियान शुरू किया है, ठीक है। तो कब किया था ये? बाईस जनवरी दो हज़ार पंद्रह को। कहाँ पे? हरियाणा में, हरियाणा के पानीपत में। किसने किया था? श्री नरेंद्र मोदी जी ने। ओके, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन हो गया हिंदी में, बहुत इजी लैंग्वेज में लिखा हुआ, कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट लैंग्वेज है नहीं। बॉडी में देखिए दो हज़ार ग्यारह में हरियाणा में लिंग अनुपात की जनगणना के अनुसार एक हज़ार लड़कों पर आठ सौ उन्यासी लड़कियां हैं, ठीक है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार, जो कि बेटियों की दयनीय स्थिति को दर्शाता है। यह अभियान हरियाणा राज्य से शुरू किया गया था, इसीलिए इस जो है इस, इस अभियान को जो है हरियाणा से शुरू किया गया था, क्योंकि बहुत बुरा हाल है यहाँ, ठीक है। हमारे देश में पुरुषों की तुलना में महिलाओं की संख्या कम हो रही है, ठीक है, जो कि हमने इंग्लिश में भी बात की थी कि, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे छः, जीरो से छः वर्ष की आयु के बीच की जो गर्ल्स हैं, लड़कियाँ हैं, उनमें देखिए एक हज़ार लड़कों की तुलना में लड़कियों की संख्या वर्ष उन्नीस सौ इकसठ से लगातार घटती रही है, ठीक है। लड़कियों की संख्या वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे, ठीक है, और यहाँ पे देखिए थोड़ा सा दिक्कत गड़बड़ हो गई है हिंदी में। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में कितनी थी? नौ सौ पैंतालीस थी, एक हज़ार लड़कों पे लड़कियों की संख्या 945 थी, ठीक है। 2001 में 927 और 2011 में 918 हो गई। यह अभियान कम लिंग अनुपात वाले 100 राज्यों में 100 जिलों में शुरू किया गया, ठीक है। तो 100 डिस्ट्रिक्ट्स में क्या है, इसको लॉन्च किया गया इस अभियान को, जहाँ पे लिंग अनुपात क्या है बहुत ही कम है। इस अभियान के मुख्य उद्देश्यों में कन्या भ्रूण हत्या का उन्मूलन करना, ठीक है, जो पेट में ही बच्चों को मरवा देते थे बचपन में, बचपन में कह रहा हूँ, जब उन फैट मतलब फैटिसाइड को वो किल करवा देते थे, एक तो वो, ठीक है, इजी लैंग्वेज में लिखा हुआ है। बालिकता, बालिका साक्षरता का स्तर बढ़ाना, लैंगिक भेदभाव और जागरूकता अभियान के पूर्वाग्रह पर अंकुश लगाना, ठीक है, बालिका पोषण और स्वास्थ्य स्तर में सुधार, लड़कियों को आगे बढ़ाने, बढ़ने के अवसर प्रदान करना और एक सुरक्षित वातावरण करना शामिल है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हाँ इसके उद्देश्य हैं। उसके बाद निष्कर्ष पर देखिए, यदि देश की बेटियां सुरक्षित और शिक्षित नहीं होंगी तो देश और समाज की दशा नहीं बदलेगी। यह सिर्फ एक सरकारी योजना नहीं है, बल्कि देश के प्रत्येक नागरिक का नागरिक की सामूहिक जिम्मेदारी है, ठीक है गाइस। अगर हम आज सतर्क नहीं हुए तो हम न केवल अपनी पीढ़ी के लिए बल्कि आने वाली पीढ़ी के लिए भी एक भयानक संकट का आमंत्रण करेंगे, बयान भयानक संकट को आमंत्रित करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, हिंदी में ऐसे हो गया। आई होप गाइस समझ आया होगा, इजी लैंग्वेज है, कुछ ऐसा डिफिकल्ट है नहीं, ठीक है। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में हमने कर लिया है, दोनों की दोनों 250 वर्ड से ऊपर के ही हैं, ज़्यादा के नहीं, 10-15 वर्ड्स ऊपर हैं, यानी एक दो सौ पैंसठ, दो सौ सत्तर के आसपास है, ठीक है। कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं लिखा हुआ है, एकदम सटीक टू द पॉइंट लिखा हुआ है, ठीक है। तो आई होप ये ऐसे आपको समझ आया होगा, ठीक है। सो, इस वीडियो में बस इतना ही। थैंक यू गाइस. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो यार लाइक ज़रूर कर देना, और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इसको शेयर ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में या ग्रुप्स में किया कीजिए, ताकि उनकी भी हेल्प हो, मेरा भी थोड़ा मनोबल बढ़े कि ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त आप देख रहे हैं, इसको पसंद कर रहे हैं, ठीक है। बाकी अगर आप चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। ये मेरा Telegram Channel है, इसकी पीडीएफ आपको यहीं मिलेगी, इसको आप ज्वाइन कर लीजिए। बाकी ये ब्लॉग के बारे में आपको बता चुका हूँ, ठीक है, इसको भी आप फॉलो कर लीजिए। ईमेल सब्सक्रिप्शन होता है, एकदम फ्री है, आप वहाँ पे भी जाके जब भी मैं कोई पोस्ट करूँगा आपको पता चल जाएगा, ठीक है, ईमेल पे मैसेज आ जाएगा। बाकी ये फेसबुक चैनल भी आज ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे अगर कोई डाउट है तुम्हारा, कोई पर्सनल पूछना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे जाके मुझे मैसेज कर सकते हैं। सो, आज के वीडियो में बस इतना ही। थैंक यू गाइस, जय हिंद।